हेलो फ्रेंड्स, मेरे Simple Food चैनल में आपको स्वागत है। आज हम Simple Foods में चिकन ऑनियन समोसा कैसे बनाते हैं देखेंगे। रेसिपी देखने के बाद आपको पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसके लिए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मैं अपलोड करेगी तो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। चिकन ऑनियन समोसा बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। 300 ग्राम बोनलेस चिकन ले लेंगे। चिकन को अच्छा सा क्लीन करके छन्नी में डाल के एक्स्ट्रा वाटर निकाल देंगे। तीन मीडियम साइज़ बारीक कटी हुई प्याज प्याज बारीक काट लेना है। हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर, आप तीखा ज़्यादा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए। एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून अदरक लहसुन पेस्ट, थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ता, स्वाद अनुसार नमक, तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, समोसा बनाने के लिए समोसा पट्टी, डीप फ्राई के लिए ऑयल। चलो प्रोसेस देखेंगे बनाने का। फर्स्ट एक मिक्सर जार लेके उसमें ये चिकन को डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल के ये ग्राइंड कर लेंगे। इसी तरह खीमा बना देंगे, साइड में रख देंगे। वो एक पैन लेके गैस को ऑन कर देंगे। पैन गरम होने के बाद एक दो टेबलस्पून ऑयल डाल दीजिए। ऑयल गरम होने के बाद इसमें थोड़ी सी प्याज, एक दो टेबलस्पून जितनी प्याज डाल देंगे। डाल के हल्का सा प्याज को फ्राई कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन पेस्ट। ये भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे कच्ची स्मेल जाने तक अदरक लहसुन पेस्ट की। अब ये ग्राइंड करके रखे हुए चिकन को, चिकन खीमा को डाल देंगे। डाल के अच्छा सा फ्राई कर लेंगे कलर चेंज होने तक। देखो इसी तरह कलर चेंज होने के बाद अब पानी ऐड कर देंगे। एक कप पानी डाल के चलाते हुए बीच में चिकन को अच्छा सा पका लेंगे। मैश करते रहिए बीच बीच में, थोड़ा पीसेस जैसा छोटे पीस बन जाएँगे। अब ऐड कर देंगे गरम मसाला ये पूरा, लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, हरी मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। वे कटी हुई प्याज डाल के अच्छा सा मिक्स कर देंगे। एक मिनट तक चलाते हुए पकाएँगे। बस कच्ची स्मेल जाने तक ही चिकन ऑनियन को पकाएँगे। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब नींबू ऐड कर देंगे, नींबू का जूस। ब्लास्ट में कटी हुई धनिया पत्ता ऐड करके मिक्स करके एक बार गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये स्टफिंग तो रेडी हो गई है। अब नेक्स्ट प्रोसेस देखेंगे। ये एक टेबलस्पून मैदा लेके इसमें थोड़ा सा पानी डाल के घोल बना लेंगे इसी तरह।
बस समोसा पट्टी निकाल देंगे, जितने चाहे उतने ही निकाल लीजिए। पूरे निकालेंगे तो इस सही से फिर दोबारा यूज़ करने के लिए नहीं आएँगे। ये पैक करके फ्रिज में रख दीजिए। अब इसमें से एक समोसा पट्टी निकाल लेंगे सावधानी से। अब इसमें स्टफिंग कर देंगे। ये स्टफिंग को आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं। अभी समोसा बना लेंगे इसी तरह। देखो, इसी तरह मोड़ देंगे। अभी स्टफिंग को ऐड कर लेंगे। स्पून के सहायता से थोड़ी सी स्टफिंग रख देंगे। जितनी आती है उतनी स्टफिंग रख दीजिए। इसको इसी तरह मोड़ के ये लास्ट में जो मैदे का घोल है उसको अप्लाई कर देंगे। देखो, इसको लेके इसी तरह साइड्स को लगा देंगे। लगाने के बाद अब इसको मोड़ देंगे। इसी तरह समोसा बनके तैयार है। इसी तरह बाकी के समोसे भी बना लेंगे। जल्दी आसानी से ही बना सकते हैं। देखो, मैं चार समोसे बनाई हूँ। अभी डीप फ्राई करके दिखाऊंगी। अब एक कढ़ाई लेके गैस को ऑन करके कढ़ाई में ऑयल डाल देंगे। ऑयल गरम होने देंगे। ऑयल गरम होने के बाद ये समोसे डाल के डीप फ्राई कर लेंगे। दो तीन मिनट में ही बन जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे रख के डीप फ्राई कर लीजिए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद निकाल देंगे समोसा को। इसी तरह बाकी के भी समोसे डीप फ्राई कर लीजिए। बन गई ही टेस्टी Chicken Onion Samosa. बच्चों को, बड़ों को, सबको बेहद पसंद आएंगे। रमज़ान शुरू हो गया है, इफ्तार के टाइम इस समोसे को आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप मन चाहे तो कभी भी बना सकते हैं। कैसी लगी फ्रेंड्स आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक करिए, शेयर करिए, कैसी लगी कि कमेंट कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.